सुपरभाद बच्चो आप सुपका आमें पब्लिक स्कूल आमबाला केंट के यूट्यूब चेनल अकेडमी आमबाला में हार दे स्वाधत हैं। बच्चो जैसे कि हमने पिशली कक्षा में आपकी पाच्छे पुस्तक, खुलते पांक, पाठ माला पांच, की पाठ आठ, कविता, दादा जी, नराज हैं का अधिन किया जिसमें की अधिया पिका ने आपको बताया कि जब हम पठन करें तो उसको लाइक के साथ करें। तो मुझे पूरी उमीद है कि आपनी पाठ का कविता का जो पठन है उसको बहुत अच्छे से किया होगा। अब आज की कक्षा में मैं आपको इस कविता की पंग्दियूं का क्या अर्थ है, मतबिस की व्याख्या क्या है, उसको समझाने जा रहे हैं। इस कविता के कवी जो हैं, वो हैं नवीन सागर जी, उन्होंने बहुत ही अच्छे शब्दों में, सरल शब्दों में इस कविता को लिखा है, जिसे पढ़कर कोई भी बहुत असानी से ये समझ सकता है, कि आज के योग में हम सब अपने से बड़ों को सम्मान देना, उनका आदर करना, उनकी देखभाल करना, किनी जिम्मेदारियों की वज़सी हम चूप गए हैं, जो कि हमें नहीं करना हैं। और इस कविता के माध्यम से कवी ने हमें यह समझाने का प्रयास किया है, कि हमें अपने बज़र्गों का चूप है हमारे घर पर हमारे दादा दादी हैं, नाना नानी हैं, उनके साथ समय बिताना बहुत ही अवश्यक हैं, क्योंकि जब वो बूड़े हो जाते हैं, तो वो जो उनका सभाव है, वो बिल्कुल बच्चों के जिसी हो जाता है, इसलिए कवी ने कविता की पंक्तियों में हमें यह संदेश दिया है, कि हमें अपने घर पर जो भी बुज़र्ग हैं, उन्हें समय देना चाहिए, तो चलो कविता की पंक्तियां पढ़ते हैं, दादा जी नराज हैं, लेकिन रोज रहा करते हैं, तो इससे हमें कोई फरक नहीं पढ़ता, ऐसे हमें नहीं करना है, पता नहीं चल पाता है कि वे किस से नराज हैं, बच्चों से नराज हैं कि मूरों से नराज हैं, उनकी नराजगी का कोई कारण हमें नहीं पता चल सकता, चत्रों से नराज हैं कि मूडों से नराज हैं, कच्रों से नराज हैं कि कूरों से नराज हैं, मतलब घर पर पड़ी किस चीज़ से नराज हैं समझ में नहीं आता, चोटी से नराज हैं कि जूरों से नराज हैं, दादा जी नराज हैं, रोज रहा करते हैं, वे क्या आच हैं, कई बार ऐस पाबंदिया लगाते हैं लेकिन हमें उनकी किसी बात का बुरा नहीं मानना है तो हमें नहीं पता कि चोटी से नराज हैं कि जूरों से नराज हैं लेकिन नराज हैं, रोज रहा करते हैं कुनसा आज हैं तो कहने का मतलबी है कि उनकी आदत है कि वो नराज हैं लेकिन ऐसा नहीं करना है, हमें उनकी नराज़की का कारण पता करना है कि वो नराज क्यूं है। दादा जी नराज नहीं, उन्हें हुआ है, क्या यह कोई राज नहीं, गुमसुम है अपने कमरे में, उन्हें बुलाए जो आवाज नहीं। तो कहने का मतलब यह है, कि दादा जी है, अगर नराज हैं, तो यह कोई छूपी हुई बात नहीं है, अपने कमरे में वो बिल्कुल चुक्चा पैठे हैं, क्योंकि उनको बुलाने वाले कोई आवाज नहीं है, मतलब उनसे कोई बात नहीं करता। गुजर गए उनकी दुनिया के ठेले मेले, दादी ने रही तपसी हैं, और अकेले कहने का मतलब यह कि दादी जी इस दुनिया में नहीं है, इस वज़ा से दादा जी जो है, वो और अकेले महसूस कर रहे हैं, और उनकी दुनिया के ठेले मेले का मतलब है, जो उनकी दुनि की विबती दादी के साथ वो अब नहीं है। इसलिए वो अपने आपको बहुत अकेला महसूस करते हैं। कहां चले Protect अपने आपको अकेला महसूस करते हैं तो हमारा कर्तब्व्य इंके साथ खेले मिल्कुल वैसे ही जैसे बच्चे एक तुसे के साथ खेलते हैं अपनी नरम हथेली में अब उनका हाथ लो ले जाओ उने बगीचे के फूलों में अपने साथ जुलाओ उन जूलों में फिर देखो लड़ों की चोरी करने में तो कहने का मतलबी है कि जब इनसान बुड़ा हो जाता है तो वो बिल्कुल बच्चा बन जाता है बच्चों जैसी हरकते करता है आपने भी सुना होगा कि जब आप घर जाते हैं गाउं में चुटी तो आपके दादा जी आपके साथ बिल्कुल वैसे खेलते हैं जैसे कि छोटे बच्चे खेलते हैं और कई पर ऐसा भी होता है कि अगर वो मीने मीठे मीठे लड़ू बनाए हैं तो बच्चे जो हैं कुछ तो मम्मी के देने पर खुशी से खाते हैं और जब मन करें और मम्मी कहें कि नहीं बहुत ज़दा मीठा हो गया लेकिन फिर वो लड़ू की चोरी करने के लिए भी तयार हो जाते हैं तो दादाजी की बोलो अब भी हसकते हैं तो कहने का मतलब यह है कि जब आपकी चोरी पकड़े जाती है तो आपको बड़ी ऐसी अजीब सी हसी आती है तो अगर दादा की चोरी पकड़े जाएगी तो वो भी बिल्कुल आपकी तरह ही हसेंगे चोको मतवे कल नहीं रहेंगे आज हैं भूल जाओ क उनको खुशे रखने का प्रयास करिए और उनको अपने खेल में शामिल करिए और उनको कभी भी अकेला मत चोड़िए यह कविता जो है यह हमें सीख देती है कि हमें अपने जबडों को कभी भी अकेला नहीं चोड़ना चाहिए